नमस्कार स्वागत आपका नीजोल इंडिया में आपके साथ मैहू पारूलतियागे और आप देख रहे हमागा खाश शोर चार का चक्र व्यू अगले साल पांच राजो में विधासवा चुनाव होने वाले हैं लेकिन अगले साल देश में सबसे ज्यादा अबादी वाले राजय उत्रप्रदेश की चुनाव पर हर किसी के निकाहे ठिकी हुई हैं और चुनाव को देखते हुए तमाम राजनीतिक दल अब सक्रिय हो चुकी हैं अचानक मुस्लिम, OBC, ब्रहमन, शत्रिय और दलितों की बात हुने लगी हैं वोटरों को लुभाने की सारी तिक्डगे शुरू हो चुकी हैं चुनावी रण में सभी राज्वितिक दलों का एक दूसरे के वोट पर चोट करने का इरादा भी है सब कुछ सेटिंग पर डिपेंच करता है ऐसे में मद्दाताओं को लुभाने के लिए विवाद इसपत बयानों, स्कीमों और गोस्टियों का दौर शुरू हो चुका है हर पाची का एक सेट वोट बैंक है और ऐसे में चुनावी शत्रंच की विसाथ में वही जीतेगा जो अपने वोट बैंक को हिलाने में कोई भी कमी नहीं छोड़ेगा इसलिए विकास तो सिर्फ बाते हैं, इतिहास कवा है कि यूपी का चुनाव आते ही सबसे पहले जाती और धार्मिक समिकरन देखने को मिलता है और इस बार भी वही होगा, सच तो ये है कि इसकी बानगी देखने को मिलेगी और मिलती भी रहेगी आके आने वाले समय में 2017 के सूशल इंजीनरिंग के मॉडल को दोराने की जुगत में है उन्हें पता है कि अपना वोट बैंक बनाए रखते हुए अगर वो सत्तारून बीजेपी से ब्रहमनों को अपने खेमे में खीच लाती हैं तो ऐसा मुमकिन है पहले भी वो ऐसा कर चुकी है और ब्रहमन वोटों को खिसकाने के लिए उन्होंने अपने हिसाब से सबसे भरोसे मन्स को जाती से ब्रहमन सतीश मिश्रा को इसकी जिम्रदारी स्वापी थी और पिछले कुछ समय से वो सूबे में भ्रहमन सम्मेलन कराते हुए भी नसर आए ये फॉर्मूला कितना हिट होगा ये तो समय आने वाला ही बताएगा लेकिन ये इस बात पर भी निर्भर करेगा कि भ्रहमन उनकी बातों से कितना कन्विंस हो पाते हैं सपा भी भ्रहमनों को हातों हात लेना चाहती है उदर सपा ध्यक्ष अखलेश शियादव ने 22 अगत से जिला इस सरिये भ्रहमन सम्मेलन के जरिये भ्रहमनों तक पहुंचने की कोशिश और तेज करती है बहुजन समाज पाची प्रमोक मायवती ने लखनव में आयोजित प्रभुद सम्मेलन में वो बाते कहीं जिससे मंडल आंदोलन के बाद शुरू हुई दलित राजनीती की मूल अफधाना पर भी सवालिया निशान लग गया है उन्होंने पिछडे दलितों वंचितों के साथ साब भामणों को भी शुरूषन का शिकार बता दिया बड़ी बात ये है कि उन्होंने उत्तप्रदेश की मौजूदा योगी आदितिना सरकार पर ही भामणों के शुरूषन का आरोप नहीं लगाया बलकि ये तक कहा कि यतीत में भी होता रहा है ब्रामण चंक बजाएगा हाती वढ़ता जाएगा तक पहुंच चुका था लेकिन 2021 में मायावती ब्रामण भी शोशित कहकर इस सफर को एक नई दिशा देती हुई नसर आ रही है भला उस दोर को कौन भूल सकता है जब मंदल कमीशन की सिपाज़शों पर आरक्चन की राजनिती शुरू हुई और फिर राजनितिक दलों में खोद को दूसरों के मुकाबले बड़ा दलित हितैश्री साबित करने की खोड मच गई इसी प्रतिस परदा ने राजनितिक दलों को दलितों पिछडों के हग खुकूप की चिंता करने के लिए सीमा से निकाल कर अगडी जातियों के प्रति अगहात घ्रणा फिलाने के खुले मैदान में उतार दिया सिर्फ ब्यस्वी की भी बात करें तो इसके संसापक कांशीराम के दिये गई नारे ही ये बताने को काफी है कि दलित राजनीतिक यार में भ्रामणों समें तमाम अगवी जातियों के प्रति किस हद तक जहर उगले गए थे पहले आप खुदी सुन लिजे कि प्रभुद समेलन में मायवती ने किस सरह से प्रामणों को सातने की कूशिश्की की प्रतियों में कागे लखें तो उने स्वामान करल का निदी नवस्ताक जानी रथा एक सेवा अगलावादी मी तनाई जाए जाएगी इसके आगा उन्हें संत्रिक विजारूं के समग में ये माधिल उपा है कि कुछर्ण परदेश में तो सर्कारी सर्स्तिक विजारे में उ हमने अपनी चाहपार नहीं सर्कार भी चाहपार नहीं सर्कार भी चला कर दिखाई हैं। और इस दुना हमने सभी चाहदी वेजरत के लोगों की सुरुक्षा, सम्मान, एमों तरफियाई का तब की अभी पर पूरा प्रद्धान दिया हैं। इतना ही नहीं, बल्कि हमारी पार्टी ने उस दुस्री पार्टीों की तरह ना तो कभी हवा हवाई बाते दिया हैं। तता नहीं जुना के समय में किसम किसम के परभूबब भरे आसपाशन आधि देकर जन्पा पुच्छन में परियास दिया। इसमें जाजी हमारी पार्टी के चारोगे सद्धारोगे हमेसा जहाँ सब समाज के इत्र हैंक कर्यान देन जभी मिनों तुस्ता करते निचाएं। मैं इसके लावा जहां मैं इस मोटे पर किसानों के सुबज में विडिया बंगों को यह भी अभू कराना चाहती हूँ कि भार्टी जिर्कार पार्टी ने चुना पिर पहले बोट लेने के लिए किसानों की आमनी दो गुना करने का प्राज़ा गया है काशी राम ने पिछड़ो और दलितो के उत्थान के लिए डी एस को नाम केक संगठन को बनाया था तब उन्होंने नारा दिया था कि ठाकुर भावन बन्या चोर बाकी सब हैं डी एस को तिलक तराजू और तलवार इनको मारो यूतेचा का नारा समाज में अगड़ी जातियों के प्रती किस हद तक घणा का सुदपात्र किया होका इसका अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है बात यहीं तक सीमित नहीं रही बलकि मामला जैशी राम तक पहुच गया इसे राम मंदिर आंदोलन से बीज़ेपी के प्रती जनता के बढ़ते जुकाफ के संकत का सामना करने के लिए एसपी बीएसपी के गटबंदन के प्रतिकात्मत नारे में भी महसूस किया जा सकता है तब नारा दिया गया था कि मिले मुलायम काशी राम हवा हो गए जैशी राम यह नारा सिर्फ बीज़ेपी के विरोध तक सीमित नहीं रहा आज दलित छिंत को या दलित की तैशी होने का दम फ़रने वाले नेता या फिर कोई भी सामाजिक कार्यकरता उनमें कोई ऐसे कई ऐसे हैं जो यह जताने और बताने की कूशिश करते रहे हैं कि हिंदू मतलब तो सिर्फ अगड़े दलित तो हिंदू है ही रही उत्ताप्रदेश में ही मायवती का विकल्प बनाने को उतावले भीम आत्मी प्रमुख चंदुशेकर भी इस फ्योरी को खूप हवा दे रही है देले मंदल जैसे दले चिंतक तो सनातन धर्म की सीमा अगरी जातियों तक ही सीमित रखने की जोरदार वकालत करते रही है तो अब सवाल है कि अब क्या बदल गया है कि मायवती को भामणों को शोशित बताना पड़ गया आप कह सकते हैं कि मायवती का हिद्य परिवतन आज नहीं हुआ उन्होंने 2007 में ही शोशल इंजिनिरिंग के सहारे यूपी की सत्ता पाई थी तो आई ये 2007 की सोशल इंजिनिरिंग के नारों की भीचारा बात कर लेते हैं तब मायवती ने सतीश चंद्र मिश्रा को अग्वे मोचे पर तैनात किया और नारे दिये धामन शंक बजाएगा हाती बढ़ता जाएगा आदी ये तमाम ऐसे नारे थे जो दिये गए थे और पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि 2007 में ब्यस्पी की राजमीती ने भामन शंक बजाएगा हाती भरता जाएगा तक का सपर पूरा कर लिया था लेकिन तब वर्ग विभेद की सीमा नहीं मिती थी तब ये तो कहा गया था कि भामन शंक बजाएगा लेकिन ये नहीं बताया गया था कि जब ललित हुंकार भरेगा तो ऐसे में उसका क्या होगा अब मायवती ने बता दिया कि भामन के शंक और दलित के हुंकार विरोध भासी नहीं है वही दोनों ही चोशतों के चितकार की प्रधी धुनी है अब आप सोच रहे होंगे कि अगरे पिछडों के भी जितनी बड़ी खाई बनाने और बहाने में सालों पसीना बहाने वाली BSP के सामने ऐसे क्या मजबूरिया पड़ी कि उसे सब कुछ कंट्रोल प्लस जेड करना पड़ा यानि कि फिर से वही फॉर्मूला अपनाना पड़ रहा है दरसल पिछुडे वर्गों के आरक्षन के जर्ये मंडल पॉलिटिक्स के बक्स बरकस बीजपी ने आयोध्या राम जन भूमी के हवाले से कमंजल की राज़नीती शुरू तो कर दी और ऐसे में दो ध्रुविये सियासत ने अपना आकार ने लिया डलेत राजनीती वाली पाठियों ने अगरी जातियों से सत्त चीन ली बीजपी ने जैशी राम के ज़गे उन्हें धन संस्कृति की ओट से सहरा दिया इस तरह सियासी जमीन खोई ब्रहमणों को संस्कृतिक जमीन मिली तो उन्होंने उसे से संतोष कर लिया लेकिन आज माहौल बदल चुपा है विधान मंत्री नरेंद बोदी और ग्रह मंत्री अमेज शाकी बीजपी ने बीजपी की ब्रहमणों की पाची फूने की शवी सिछुटकारा दिला दिया है अपने मात्र संगठन राश्ट्री स्वय सेवक संग की सह पर बीजपी लगाताद दलीतों में पैट बना रही है साल 2014-2019 के लोग सबाचुनाव समेथ कई राज्यों के विधान सबाचुनावों के पईनाव इसके गवाब बनने रहे है और ऐसे में आपको बता दें कि राम मंदिर आंदोलन से ब्रहमन समुदार मुखे रूप से बीजपी को वोट देता रहा है मंदल और मंदिर आंदोलन से पहले वो कॉंग्रिस का कटर वोटर था बीजपी को इस वोट बैंक की ताकत पता है यही वज़ा है कि उससे भी बसपा और सपा के काउंटर में ब्रहमन सम्मेलन शुरू किये हैं ब्रहमनों के अलावा ठाकुर और दूसी सवन्ट जातियों की भी बीजपी को ही वोट देती आई है ऐसे में प्रदेश में भ्रहमनों की अबाधी करीब 12 फीस्दी है और छाकुरों की 8 फीस्दी है सिर्फ यही दोनों मिला कर 20 फीस्दी बन जाते हैं इस वोट बैंक में थोड़ा भी हेर फेर हुआ तो सीधे सीधे बीजपी को चोट पहुंचेगी बीजपी कते ही नहीं चाहेगी कि उसका मजबूत वोट बैंक किसी भी तरह से पाला पतले यही वज़ा है कि वो हर जोड़ों को नाकाम करने की उशिश भी करेगी अब हाली में बीजपी की सफलता वे उसके ट्रडिशनल वोट बैंक के साथ बीजपी दीरे इस वोट बैंक को अपने पाले में खीच रही है केंद्रिय मंत्री मंजल में समुदाय के 27 मंत्रियों को शामिल करना भी उसके इसी मास्टर प्लान का हिस्सा है बीजपी ने 2 सितंबर से आउट रीच कारकरंग शुरू किया है इसकी कमान बीजपी ओबीसी मूचा कुद्धी कई है और ये बैठको फेसर ये समचा जा रहा है कि कैसे अन्मेर राजमितिक दलों ने उन्हें धुका दिया है और उन्हें केवल वोट बैंक के रूप में माना है बीजपी दलित वोट बैंक को भी तोड़ने के पूरे प्रयास में है कई जातियों कउँ से पिश्वे चुनावों में समर्थन भी मिला है ऐसे में दलित समुदाय मुख्य रूप से बस्पा का वोट बैंक राखा है और ये प्रदेश की अबादी में 20.8 वीज़ी रहा है ऐसे में उत्तर प्रदेश चुनाव में AIM की एंश्वी केलान से सबसे बड़ा खत्राद समाजबादी पाच्छी को होता हुआ दिख रहा है दरसक प्रदेश में 19 वीज़ी मुस्लिम बोटर हैं ये मुखे रूप से सपा को वोट देते आए हैं सपा ने मुस्लिम और यादब बोटरों को थाम प्रदेश में कई बार सप्ता का स्वाच चखा है और इसलिए मुस्लिम बोटरों की खास बात ये रही है कि ये बल्क में पड़ता है जिस और ये गिरता है सपता का रुख पलट देता है बस्पा और कॉंग्रेस को भी मुस्लिम बोट भी मिलते रही है लेकिन फाल के समय में सपा पर ही मुस्लिमानों ने सबसे ज़्यादा फरुसा चुताया है अगले यूपी चुनाब में ये गणित बदलने के आसाथ भी है ऐसे में AIMI के अध्याक्ष असुदिन उवेसी मुस्लिमों को ये एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे है कि उनको सिर्फ दूसी पार्टियों ने ठखने का काम किया है सच तो ये है कि उनके असली मसीहा वही है उवेसी ने मंगलवार को कहा कि उनकी पार्टिय आने वाले उत्तप्रदेश विधानसवा चुनाब में करीब सौ सीचो पर चुनाब लड़े की और सभी वर्गों के लोगों को चिकित भी देगी सपा और बस्पा ये नहीं चाहते कि मुस्लिम समास से कोई निता उभर कर सामने आए उन्होंने कहा कि सपा बस्पा ने मिलकर चुनाब लड़ा फिर भी बीजेपी जीत गई ऐसे में मुसल्मानों ने आपको जोली भर भर कर वोट दिया फिर कहा गया वो वोट जै और बदले में उन्हें क्या मिला ऐसे में उत्तर प्रदेश के चुनाबों का विगुल फूक ने उत्रे ओवेसी ने साख कर दिया कि हमारा उद्देश प्रदेश में भातिये जनता पाची को खराने का है हम चुनाब लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी उन्होंने कहा ये जी तो तप्रदेश के मुसल्मानों की ही हुई OVC ने कहा कि मुझपन नगर गंगों में जिन नेताओं का नाम सापने आया था उनके केस भी वापस ले दिये जाएंगे उन्होंने कहा कि प्रग्या और सिंगर जैसे नेता लोगप्रिय हो जाते हैं लेकिन मुपतार और अतीक एहमत का नाम आता है तो वो बाहु बनी कहलाते हैं ऐसे में OVC ने और क्या कुछ कहा आप भी सुन गई थील में क्या कोई हायर सेकंडरी स्कूल है अगावर्मेंट नहीं है क्यों को था प्रग्वाणक को स्कूल में पढाने का शौख नहीं है कि आप अपने बच्चों को तालीम दिलाना नहीं चाहते क्या अपने बेटियों को पढ़ाना नहीं चाहते ते लोग बोलेंगे नहीं मुसल्मान बच्ची को नहीं पढ़ाना चाहता अरे दिमाग तेरा खराब हैं पढ़ाना चाहते खाबल बनाना चाहते ताकत पर बनाना च में रुदोली में 255 सबसेंटर है चालीज प्राइमरी हेल्ट केर सेंटर है पांच कम्यूनिटी हेल्ट सेंटर है कोई सब डिवीशनल हास्पिटल नहीं है चार डिस्क्रिक और हास्पिटल है तो योगी अजित्यानाग की सरकार बनने के बाद कितने आपने खोले बताओ जब आप जवाब दे रहें तो सच्चाई पर वो बननी होगा आपको मालूम कि रुदोली में यह जिलाई और दियाका है यहां प्रने और घबराने की जरूरत नहीं है यह समाजवादी पाटी हो बीस्पी हो या फिर कांगरेस हो या बीजेपी हो इनको एक ही बाद की है कि पूरे भारत में मुसलमानों की कोई पॉलिटिकल लीडर्शिप ना बने मैं आप मैं यहां पर अपनी शौरत के लिए नहीं है और ला जानता है मैं आपको नेता बनाने के लिए आया हूँ कि आपकी सपों से कोई खायद उच जाए जो एक साल दो साल नहीं बलके रही अपने ओट से और पाठी के पावण डिस्प्लिन सिपाही बनकर आप मनलिस के अपने ओड़ का इस्तमाल करिए जरने और घवराने की जरूरत नहीं है मुझ पर इल्जाम लगते हैं मुझे कोई फिकर नहीं बहुत से इल्जाम लगते हैं मुझ पर मगर याद रखो जब त अब लोगते ही मना और जो मुझ्यमंतरी बाबा है इस भाबा को भी पता नहीं है इस अब बाबा को बोलेंगे ओर बिरिश तो बाबा बोलेंगे नाम बढ़न दो ता इस आ इस आई हमारा हाल होता हो गया है और अवर ब्रीज नहीं होने की बिना पर हाइवे प्याने के लिए लंबा सफर 10 किलो मीटर का करना पड़ता है और दूसरी बात यह है कि यहां पर जो कमुनीटी हेल्थ संटर है माशालला खंदेर में तब्दीर हो चुका है मेरे अजीज दोस्तों और बुद्रकों पाइप लाइन के लिए रोज खुद दी गई है यह विकास हो रहा है बाबा के दौर में बाबा के पास एक ही फार्मुला है जाके बाबा को बोलिये सर वो दक नाम बदल दो काम हो जाया जाहिर है कही न कहीं OEC ने अयोध्या पहुँचकर मुस्लिम कार्ट खेल दिया है OEC की चुनोती को अकलेश यादव हलके में नहीं ले सकते हैं दरसा यूपी में तक्रीबन 19 पीज़ी मुस्लिम बोट है और ऐसे में OEC की पार्टी AIMIM ने राज्य की 403 में से 100 सीटों पर चुनाव लड़ने का एलान कर दिया है ऐसे में मुस्लिम यादव और OEC की अन्य जाक्यों की सोशल इंजीनिरिंग के सहारे अकलेश को इस बार उम्मीद है लेकिन अगर मुस्लिम बोटों में सेंद लगती है तो समाजवाधी पार्टी की संभापनाव पर भी असर पढ़ सकता है प्रेंट ये रहा है कि एक बार जब OEC यूपी आते हैं तो तीन जिलों को चुनते हैं और जैसे जन्वरी में जब वो आए तो वाड़नसी, जौनपुर और आजमगर के दोरे पर पहुंचे थे इस बार उन्होंने सुल्तानपुर बारबंग की और आयोध्या का दोरा चुना था ऐसे जगाहों को चुन रही हैं जहां उनके समुदाय के लोग मिलें और भीर को खटा हो सकें ऐसे लोग जो एकाचना शेत्रों में प्रभाश शाली हैं उनको और जिनको अन्य दलों में जगान नहीं मिल रही वो इनके साथ आ जाएंगे इनके कवायत यूपी की राजनीती में कोई माइने नहीं रखती है जिस वर की ये राजनीती कर रहे हैं वो भी इनको जानता है वो इनके भाशनों को सुन ले और खुश हो जाए ताली बज़ा ले लेकिन वोट के मामले में इनको तबज्जो नहीं दी जाएगी OVC कोई फैक्टर नहीं है और ना ही UP में परिवर्थन पैदा कर सकते हैं जो राजनीतिक समीकरण चल रहे हैं उसमें इनकी कोई भूमी का पंती नहीं दिख रही है धुरूविकरण की इस राजनीतिक को हमेशा OVC जैसे लोग सूट करते हैं और OVC का UP में ज्यादा समय देना, ज्यादा सक्रिता बढ़ाना, ज्यादा जगाओ पर लोगों को खड़ा करना उनकी पॉपुलर होने की पॉलिटिक्स के लिए मुफीत भी होगा उंग प्रकाश राजबर के साथ उनका गढ़ बंदन कमोबेश तूट चुट चुका है भागिदारी संकर्प मोचा बचा नहीं है, महांदल उसमें नहीं रह गया है, वो समाजवादी पार्टी के साथ ही जा चुके है इसके लावा जनवादी क्रांती पार्टी भी सपा के साथ है, आजाद समाजवादी पार्टी भी कमोबेश आरल जी के साथ है शिवपार यादव की प्रगती शीर समाजवादी पाठी की तरफ से भी लगातार सपा से करीबी केव बयान जो हैं वो आ रहे हैं ऐसे में राजबर अवो बीसी से अपनी राजनीती को अलग कर चुके हैं भागीदारी संकर्प मोचा नाम की चीज बची ही नहीं है इसलिए ओवेसी और ज्यादा टेंशन में आ चुके हैं क्योंकि अब आने वाले वक्त में आगे क्या होगा ये देखने वाली बात है और जिस वोट मैंक को साथने की ओवेसी लगातार कोशिश कर रहे हैं क्या वाकी वो उनके साथ रहेगा या नहीं रहेगा साथ देगा या नहीं देगा ये तो विधार सवाचुनाव में साफ हो जाएगा इसी के साथ पिलार के लितना ही आप देखते रहेए निउस वालिंगिया ये कर दो हो जाएगा ये नहीं दो हो जाएगा ये वालिंगिया